hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान REET भर्ती परीक्षा के लिए Rajasthan Geography की क्लास स्टार्ट की गई थी, जिसमें दोस्तों अपनी पांच क्लास है वो कंप्लीट हो चुकी है। दोस्तों पांचवी क्लास में अपन ने संभागीय व्यवस्था के बारे में पढ़ा था। तो दोस्तों अब छठी नंबर की क्लास है जिसमें भौतिक प्रदेश स्टार्ट हो जाएंगे। देखो चार भौतिक प्रदेश थे, शुष्क एवं अर्द्धशुष्क मरुस्थल, अरावली, पूर्वी मैदानी भाग और हाड़ौती का क्षेत्र। ठीक है, तो अब अपन ये चार पार्ट पढ़ेंगे। तो आज अपन पढ़ेंगे शुष्क एवं अर्द्धशुष्क मरुस्थल। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक पिछली अगर क्लास नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ मैंने फोल्डर बना दिया है कि REET Rajasthan Geography भर्ती, ठीक है, REET Rajasthan Geography के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिल जाएगा, तो आप वहाँ जाके सारे के सारे वीडियो है वो देख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन है वो आपके पास में पहुंच सके, और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। दोस्तों लाइव क्लास में कम से भी कम एक घंटा लगता है ये चीज़ पढ़ाने के लिए, ठीक है, लाइव क्लास में एक घंटा लगता है ये इतनी सी चीज़, यानी कि पंद्रह मिनट की चीज़ें पढ़ाने के लिए लाइव क्लास में एक घंटा ख़राब करना पड़ता है, ठीक है, और वो वही चीज़ मैं आपको पंद्रह मिनट में दे रहा हूँ। तो दोस्तों आपको उसमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट है। एक बार वीडियो पूरा देखोगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगी कि हाँ मैंने क्या पढ़ा है क्या नहीं पढ़ा, ठीक है। अच्छा लगे तो दोस्तों वीडियो को लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताना और अपने दोस्तों के पास में शेयर ज़रूर करना। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। राजस्थान को चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है। कितने भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है? चार भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है, ठीक है। अब देखो, जिसका आधार उच्चावच तथा जलवायु को माना गया है। अब उच्चावच मतलब क्या होता है? उच्चावच और जलवायु को माना गया है। तो जलवायु सीधा सा सिंपल है, जलवायु का पता कैसे लगेगा? तो दोस्तों मरुस्थल के कारण पता लगेगा कि वहाँ की जलवायु कैसी है, गर्म है तो गर्मी है, ठंड है तो ठंडी है, ठीक है। तो दोस्तों जलवायु है ये मरुस्थल के अनुसार अपन पता लगा सकते हैं। उच्चावच, उच्चावच क्या है? तो देखो उच्चावच मतलब अरावली, ठीक है, ऊ का मतलब हो गया इसमें अरावली, चा का मतलब हो गया दोस्तों इसमें यानी कि उच्चावच यानी कि माल। माल किसको कहते हैं? माल कहते हैं हाड़ौती के पठार को, ठीक है। इसका दूसरा नाम है हाड़ौती के पठार का नाम, दूसरा नाम माल है, ठीक है। और यह है मैदान। तो अरावली, माल और मैदान, ठीक है, ये आधार माना है, इन सभी को आधार माना है राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के लिए, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूं कि चार वो जो भौतिक प्रदेश हैं वो कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों देखो, चार जो भौतिक प्रदेश हैं, ठीक है, तो देखो भौतिक प्रदेशों की सामान्य जानकारी। नंबर एक है वो है मरुस्थल, जिसमें दोस्तों शुष्क और अर्धशुष्क भाग आ गया है। दूसरा है इसमें अरावली, ठीक है। तीसरा है मैदान यानी कि पूर्वी का मैदान, और चौथा है इसमें हाड़ौती या माल का पठार। तो ये चार भागों में बांटा गया है राजस्थान को। तो इसमें मरुस्थल है वो क्षेत्रफल में कितने में फैला हुआ है, तो दोस्तों इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग में मरुस्थल है वो फैला हुआ है, और राजस्थान का दो तिहाई भाग है वो मरुस्थल के अंदर आता है। ठीक है, देखो मरुस्थल में जो क्षेत्रफल है वो कितना है, तो इकसठ पॉइंट ग्यारह है राजस्थान का, और इसकी जनसंख्या है वो चालीस प्रतिशत है। जिले इसके अंदर बारह आते हैं। मिट्टी इसमें बलुई रेतीली है। जलवायु इसमें शुष्क और अर्धशुष्क पाई जाती है। ठीक है, देखो नंबर एक भौतिक प्रदेश आता है मरुस्थल। मरुस्थल है ये इकसठ पॉइंट ग्यारह प्रतिशत भाग पे फैला हुआ है। चालीस प्रतिशत जनसंख्या इसमें निवास करती है। बारह जिले इसमें आते हैं। मिट्टी इसमें बलुई रेतीली पाई जाती है। जलवायु इसमें अर्धशुष्क और शुष्क पाई जाती है। ये तो हो गया दोस्तों मरुस्थल का पार्ट। अब आता है अरावली। अरावली है ये राजस्थान में दोस्तों नौ प्रतिशत भाग पर फैली हुई है। ठीक है, और इसमें जनसंख्या है वो है दोस्तों दस प्रतिशत। ठीक है, यानी कि अरावली नौ परसेंट पे फैली हुई है राजस्थान में, लेकिन इसमें जनसंख्या है वो दस प्रतिशत निवास करता है। ठीक है, निवास करती है। इसमें दोस्तों तेरह जिले आते हैं। कितने जिले आते हैं? तेरह जिले आते हैं इसमें। पर्वतीय, वनीय, उपाद्र। ठीक है, तो दोस्तों पर्वतीय और वनीय तो इसमें मिट्टी पाई जाती है। आप सभी को पता है अरावली मतलब क्या हो गया, कोई पहाड़ी है, और पहाड़ी में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो आप सभी को पता है पर्वतीय मिट्टी पाई जाती है। जलवायु कौन सी रहेगी दोस्तों इस तो, तो दोस्तों जलवायु इसमें उपाद्र जलवायु रहेगी। ठीक है, पूर्वी मैदान की अगर अपन बात करें तो दोस्तों तेईस प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है राजस्थान में। उनचालीस प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है। दस जिले इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत आते हैं, और जलोढ़ और दोमट मिट्टी इसमें पाई जाती है। जलवायु इसकी आर्द्र है। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों मैंने बताया था आपको हाड़ौती या माल का पठार है। ये राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का दोस्तों सिक्स पॉइंट एट नाइन प्रतिशत है। यानी कि राजस्थान में कितने प्रतिशत भाग पे फैला हुआ है, तो सिक्स पॉइंट एट नाइन प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है। ग्यारह प्रतिशत दोस्तों इसमें जनसंख्या निवास करती है। सात जिले सात जिले दोस्तों इसके अंतर्गत आते हैं हाड़ौती के पठार के अंतर्गत। और इसमें जो मिट्टी है वो हल्की काली कपासी मिट्टी है, और अति आर्द्र इसमें जलवायु पाई जाती है, ठीक है। अब दोस्तों सबसे पहला काम आगे करते हैं अपन, तो देखो उत्तरी पश्चिमी मरुस्थल भाग या क्षेत्र है, उत्तरी उत्तरी पश्चिमी मरुस्थल भाग या क्षेत्र। अब देखो इसे, इसे थार का मरुस्थल या ग्रेट डेजर्ट ऑफ इंडिया भी कहते हैं। थार के मरुस्थल को क्या कहते हैं? ग्रेट डेजर्ट ऑफ इंडिया भी कहते हैं इसको, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। देखो इसका जो निर्माण काल है वो दोस्तों कब हुआ था, तो इसका जो निर्माण काल की अगर अपन बात करें तो टर्सरी काल, आपने सुना होगा टर्सरी युग में दोस्तों इसका थार के मरुस्थल का जो निर्माण है वो हुआ था, ठीक है। और इसको दोस्तों अपन दूसरा भी बोल सकते हैं इसमें पबीस्टोसिन यानी कि क्वाटनरी, ठीक है, क्वाटनरी। तो दोस्तों ये निर्माण काल है, आपको ये दो काल भी है वो याद रखने हैं। अब मैं इसका विस्तार बताता हूँ कि इसका जो विस्तार है वो कैसे है, ठीक है। तो दोस्तों थार के मरुस्थल का जो विस्तार है राजस्थान में, तो इसमें देखो 640 किलोमीटर इसकी लंबाई है, ठीक है, कितनी है? 640 किलोमीटर इसकी लंबाई है। चौड़ाई इसकी 300 मीटर है और औसत ऊंचाई की अगर अपन बात करें तो दोस्तों 200 से 300 मीटर तक इसकी ऊंचाई है, याद रखना। थार के मरुस्थल की राजस्थान में जो चौड़ाई है वो दोस्तों 300 मीटर है और लंबाई है वो 640 मीटर है। और इसकी अगर औसत ऊंचाई की बात करें तो दोस्तों 200 से 300 मीटर इसकी औसत ऊंचाई है, ठीक है। अब देखो मरुस्थल का अगर अपन ढाल देखें तो कैसे पता लगेगा अपने को कि मरुस्थल का ढाल किस साइड है, ठीक है। जैसे अपने छत के ऊपर कोई नाला बनाते हैं, बरसात होती है, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि वो जो पानी है वो छत के ऊपर गिर के और फिर एक नाले की तरफ से जो कोने में नाला होता है सारा पानी उधर का उधर ही चला जाता है, तो अपने को पता चल जाता है कि हाँ ढाल उस साइड में है। तो दोस्तों सेम टू सेम अपने को भी मरुस्थल का ढाल पहचानने के लिए अपने को भी ऐसा ही करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये देखो मैंने उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम ये मैंने यहाँ पे बना दिया है। अब अपने को ढाल का पता कैसे लगेगा, तो देखो यहाँ पे अजमेर में एक नाग पहाड़ से एक नदी निकलती है जिसका नाम है लूणी नदी, ठीक है। ये लूणी नदी दोस्तों बाड़मेर में जाके समा जाती है। अब ये देखो निकलती कहाँ से है, अजमेर से, लेकिन समारी कहाँ पे है, तो ये दोस्तों बाड़मेर में, ठीक है। बालोतरा के पास में जाके दोस्तों इसका पानी है वो खारा भी हो जाता है, ठीक है। वैसे अरब सागर में जाके गिरती है, लेकिन ये आती इस साइड से है, ठीक है, ऐसे आती है। तो मतलब आप सभी को पता भी चल गया होगा कि जब लूणी नदी है ये इधर से इधर आ रही है तो मतलब इसका मतलब क्या हो गया कि इसका ढाल है वो इधर है, ठीक है, ढाल किधर है, इस साइड में है, यानी कि उत्तर पूर्व से लेके दक्षिण पश्चिम की तरफ इसका ढाल है। उत्तर पूर्व से लेके इसका ढाल है किधर है, दक्षिण पश्चिम की तरफ इसका ढाल है। किसका ढाल है? तो दोस्तों थार के मरुस्थल का, राजस्थान में, ठीक है। अब देखो थार का मरुस्थल यानी कि इसका दूसरा नाम है ग्रेट डेजर्ट। थार के मरुस्थल का विस्तार भारत में चार राज्यों में है। तो दोस्तों चार राज्यों के अंदर थार का मरुस्थल है वो भारत में फैला हुआ है। नंबर एक अगर अपन बात करें राजस्थान, तो राजस्थान में दोस्तों सबसे ज़्यादा है ये बासठ प्रतिशत भाग, ठीक है, गुजरात, फिर हरियाणा और फिर पंजाब। तो दोस्तों ऐसे करके चार राज्यों में फैला हुआ है थार का मरुस्थल, याद रखना। अध्ययन की दृष्टि से, ठीक है, अध्ययन की दृष्टि से मरुस्थल को दो भागों में बांटा गया है। एक तो है शुष्क मरुस्थलीय भाग और एक है अर्धशुष्की मरुस्थलीय भाग। दो भागों में बांटा गया है। एक में दोस्तों वर्षा की मात्रा है वो जीरो से पच्चीस सेंटीमीटर होती है और दूसरे के अंदर होती है पच्चीस से पचास सेंटीमीटर। शुष्क का मतलब क्या हो गया, पूरा सूखा हुआ, और अर्ध सूख का मतलब आधा सूखा हुआ। आधा सूखा हुआ में क्या होगा, पच्चीस से पचास सेंटीमीटर वर्षा होगी, और जो पूरा ही सूखा हुआ है जिसमें जीरो से पच्चीस प्रतिशत वर्षा यानी कि होगी, सेंटीमीटर वर्षा होगी, ठीक है। देखो 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा मरुस्थल को दो भागों में बांटती है, ठीक है, यानी कि शुष्क और अर्धशुष्क मरुस्थल है, ठीक है, पूरा मरुस्थल है, इसको दो भागों में कौन सी समवर्षा रेखा काटती है, तो दोस्तों 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा है ये मरुस्थल को दो भागों में विभाजित करती है। अब दोस्तों आगे देखते हैं, यहाँ पे शुष्क मरुस्थल यहाँ पे दे रखा है, तो जीरो से 25 सेंटीमीटर वर्षा वाले भौतिक क्षेत्र, भौतिक प्रदेश को शुष्क मरुस्थल कहा जाता है। मैंने अभी आपको बताया था कि जीरो से 25 सेंटीमीटर तक वर्षा वाले क्षेत्र को दोस्तों शुष्क मरुस्थल कहते हैं। देखो शुष्क मरुस्थल को दो भागों में बांटा गया है, ठीक है, शुष्क मरुस्थल को भी दो भागों में बांटा गया है, और वो दो भाग कौन कौन से हैं, तो देखो एक तो है बालू का स्तूप युक्त प्रदेश और एक है बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश, ठीक है, एक में युक्त लगा हुआ है, दूसरे में मुक्त लगा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों देखो बालू का स्तूप युक्त प्रदेश है वो अट्ठावन पॉइंट उनचास प्रतिशत पर विद्यमान है और बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश है ये इकतालीस पॉइंट इक्यावन प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है। ठीक है, तो आपको पता चल गया होगा कि अट्ठावन पॉइंट उनचास प्रतिशत पर ये और इकतालीस पॉइंट इक्यावन प्रतिशत पर ये। ठीक है, तो टोटल हो गया सौ प्रतिशत। ठीक है, शुष्क मरुस्थल को दो भागों में बांटा गया है, बालू का स्तूप युक्त प्रदेश और बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश। ठीक है, इनके परसेंटेज भी आपको याद रखनी है। तो देखो ये बनते कैसे हैं, बन बनने की मैं आपको बता देता हूँ। तो देखो पवन है वो मिट्टी को लेकर निक्षेप निक्षेपण करती है तो दोस्तों वो बालू का स्तूप बन जाता है। और जो बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश है यानी कि पथरीला मरुस्थल जहाँ पे मिट्टी नहीं होती, जैसे मैं आपको बोलूँ कि मैंने उसको मुक्त कर दिया यानी कि उसको आज़ाद कर दिया, तो यहाँ पे बालू का यानी कि मिट्टी, मिट्टी को वहाँ से मुक्त कर दिया तो वहाँ बचा क्या, तो वहाँ पे दोस्तों या तो पानी बचेगा या पत्थर बचेंगे। तो दोस्तों पानी मरुस्थल में है नहीं, बचेंगे क्या, पत्थर। तो पथरीला मरुस्थल जिसे हम्मादा कहते हैं वो ही है दोस्तों इसमें बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश। ठीक है, जिसको अपन रण भी बोलते हैं। अब देखो आगे चलते हैं। पवन के द्वारा जब मिट्टी का जमाव या निक्षेपण किया जाता है तो बनने वाली स्थलाकृति बालू का स्तूप कहलाती है। ठीक है, यानी कि पवन के द्वारा यानी कि हवा के द्वारा जब मिट्टी का जमाव होता है तो दोस्तों उसे, जैसे मैं आपको बताऊं, आप जैसलमेर बाड़मेर की तरफ जाओगे या जोधपुर की तरफ जाओगे तो वहाँ पे आप देखना जैसे एक टीला बन जाता है मिट्टी का, हवा चलती है फिर हवा के साथ साथ में मिट्टी अपने साथ में लेके आती है और वो मिट्टी वहाँ जाके जम जाती है और एक छोटा सा पहाड़ या कोई आकृति सी बन जाती है, उसको कहते हैं दोस्तों बालू का स्तूप। ठीक है, बालू का स्तूप उसको कहते हैं। और इसका जो विस्तार है वो दोस्तों सर्वाधिक है जैसलमेर में, ठीक है, और बाड़मेर में भी है और जोधपुर में भी है, क्योंकि मैं जोधपुर में मैंने देखा था दोस्तों, मैं जोधपुर गया हुआ हूँ। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों अगर मैं मरुस्थल की बात करूं तो दोस्तों मरुस्थल में जीरो से पचास सेंटीमीटर तक औसत वार्षिक वर्षा प्राप्त करने वाले भौतिक प्रदेश को मरुस्थल कहा जाता है। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि अर्धशुष्क मरुस्थल की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, तो अर्धशुष्क की बात हो रही है यहाँ पे, तो अर्धशुष्क में कितना है, पच्चीस से पचास, लेकिन यहाँ पे मरुस्थल की बात हो रही है दोस्तों। ठीक है, जैसे शुष्क प्रदेश है वो जीरो से पच्चीस सेंटीमीटर वर्षा वाला है और अर्धशुष्क है वो पच्चीस से पचास प्रतिशत, पचास सेंटीमीटर सॉरी, ठीक है।
अब यहाँ पे मरुस्थल की बात हो रही है तो मरुस्थल में तो दोनों ही आते हैं। तो जीरो से 50 सेंटीमीटर तक औसत वार्षिक वर्षा प्राप्त करने वाले भौतिक प्रदेश मरुस्थल कहलाता है, ठीक है। जैसे मैं आपको यहाँ पे सम गांव जैसलमेर में पड़ता है, ठीक है, ये राजस्थान का एकमात्र वनस्पति रहित क्षेत्र है। कौन सा? सम, सम गांव है जैसलमेर में, आपने नाम सुना होगा, ठीक है। वो दोस्तों राजस्थान का एकमात्र वनस्पति रहित क्षेत्र है, यानी कि वहां पे वनस्पति नहीं है। अब देखो, अब मैं यहाँ पर यहाँ पे आपको बहुत अच्छी चीजें बताने जा रहा हूँ। तो देखो बालू का स्तूप के प्रकार, ठीक है। तो देखो मैंने आपको बताया था एक तो बालू का स्तूप युक्त प्रदेश और एक बताया था बालू का स्तूप मुक्त प्रदेश, ठीक है। तो बालू का स्तूप के प्रकार बता रहा हूं मैं आपको। तो देखो कौन कौन से प्रकार होते हैं। सबसे पहला प्रकार मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे बरखान, ठीक है, बरखान। तो बरखान क्या होते हैं? तो दोस्तों जैसे पवन चलती है और पवन चलने के बाद में दोस्तों एक अर्ध चंद्राकार एक रेत का टीला बन जाता है, ठीक है। यानी कि बरसा हवा इधर से आई, ठीक है, इधर से हवा आई और आने के बाद में दोस्तों जैसे यहाँ पे मिट्टी जम जाती है, फिर ये क्या है कि मिट्टी यहाँ ऊपर जमनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है, ये एक अर्ध चंद्राकार एक रेत का टीला बन जाता है जिसको क्या बोलते हैं, बरखान। और ये सर्वाधिक कहाँ पर पाए जाते हैं? तो शेखावाटी क्षेत्र में पाए जाते हैं, ज़्यादातर चूरू जिले में पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखो जैसे दूसरा है इसमें अनुप्रस्थ, ठीक है। अनुप्रस्थ का मतलब होता है समकोण, यानी कि 90 डिग्री, ठीक है। जैसे कोई हवा आई, हवा आई और हवा आने के बाद में दोस्तों यहाँ पे टकरा के और यहाँ पे एक पूरा ऐसे टीला सा बना देती है, ठीक है, बिल्कुल ऐसा सीधा टीला बना देती है, पूरा समकोण 90 डिग्री का बन जाता है। तो दोस्तों ये होते हैं अनुप्रस्थ, इनको बोलते हैं। याद रखना अगर आपको परीक्षा में पूछ ले तो अनुप्रस्थ क्या है, तो दोस्तों अनुप्रस्थ समकोण होते हैं, ठीक है। ये रेत के टीले होते हैं, ये समकोण होते हैं। उसके बाद में इनकी जो सर्वाधिक संख्या है वो दोस्तों जोधपुर में पाई जाती है अनुप्रस्थ की, ठीक है। अब मैं आपको तीसरा दिखा रहा हूँ इसमें, वो है अनुदैर्ध्य। ये आपको दो डिस्टर्ब करेंगे, एक अनुदैर्ध्य और एक अनुप्रस्थ, ठीक है। ये आपको दो डिस्टर्ब करेंगे। तो अनुप्रस्थ का मतलब समकोण 90 डिग्री, अनुदैर्ध्य का मतलब समानांतर। जैसे पवन है, पवन इधर से आई, ठीक है, यहाँ मिट्टी बिखेर दी, यहाँ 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 ऐसे, ठीक है। तो ये मतलब समांतर हो जाती है, ठीक है, ऐसे समांतर चलते जाते हैं, तो ये अनुदैर्ध्य के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अब दोस्तों चौथा देखो, इसमें आपको दिख रहा होगा क्या, तो तारानुमा, अब ये तारानुमा क्या है? तो दोस्तों देखो तारानुमा क्या है, तो हम्मादा के आसपास पाए जाने वाले बालू का स्तूप तारानुमा बालू का स्तूप कहलाते हैं, कहलाते हैं। हम्मादा के आसपास पाए जाने वाले बालू का स्तूप तारानुमा बालू का स्तूप कहलाते हैं। अब हम्मादा क्या है? हम्मादा क्या है तो आप सभी को पता है हम्मादा क्या है, एक पथरीला मरुस्थल है, ठीक है। यानी कि दोस्तों जो पथरीला मरुस्थल है उसके पास में दोस्तों जो मिट्टी जमा, मिट्टी का जमाव हो जाता है वो हो जाता है तारानुमा, ठीक है। और ये है, ये आपको जैसलमेर में सर्वाधिक देखने को मिलेंगे और सूरतगढ़ गंगानगर में, ठीक है। तो तारानुमा है, ये हम्मादा के आसपास पाए जाने वाले बालू का स्तूप होते हैं। उसके बाद में दोस्तों मैं आपको बताता हूँ इसमें वो है पैराबोलिक। तो पैराबोलिक क्या होते हैं? तो बरखान के विपरीत महिलाओं के बालों की क्लिप जैसे। तो दोस्तों इनकी आकृति है वो कैसी होती है? तो महिलाओं की जो बाल में जो क्लिप लगाती है उसके समान होती है। तो दोस्तों ये होते हैं पैराबोलिक, यानी कि पवन जाके टकरा के और ऐसी जो क्लिप के समान आकृति हो जाती है तो वो होते हैं पैराबोलिक। पैराबोलिक सभी मरुस्थलीय जिलों में पाए जाते हैं, अंततः सर्वाधिक हैं, ठीक है। और ये खूब भी है, बहुत भी है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों देखो सीप बालू का स्तूप, सीप बालू का स्तूप है वो क्या है, जैसे कि एक पहाड़ है, ठीक है, जैसे ये पहाड़ है तो हवा चल रही है, तो दोस्तों यहाँ से हवा चली यूँ, ठीक है, यूँ चली तो ये इधर इधर से काट देगा, ये यहाँ ते रहेगा, ये तो ऐसे कैसे रहेगा, लेकिन यहाँ से काट के और वापिस एक कोना है वो इसका बढ़ जाएगा, ठीक है। तो देखो बरखान होता है अर्धचंद्राकार, ठीक है, अर्धचंद्राकार रेत का टीला। जब वो एक जो साइज है उसकी वो आगे बढ़ जाती है तो वो कहलाता है दोस्तों बालू का सीप स्तूप। यानी कि बरखान के निर्माण के दौरान जब पवन की दिशा में परिवर्तन हो जाता है तो बरखान की एक भुजा आगे की ओर बढ़ जाती है, तो इसे अपन सीप कहते हैं, ठीक है, याद रखना। देखो बरखान है वो अनुप्रस्थ होते हैं, ठीक है, यानी कि 90 डिग्री के होता है, और अनुदैर्ध्य ये होता है दोस्तों यानी कि समानांतर सीप, ठीक है, याद रखना। अब देखो इसमें एक वर्ड आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे, देखो स्क्रब का पीस, ये क्या होता है, ठीक है। तो देखो झाड़ियों के पास पाए जाने वाले छोटे बालू का स्तूप को स्क्रब का पीस कहा जाता है। देखो बहुत अच्छी चीज़ है ये चीज़, आपको दोस्तों किताबों में भी नहीं मिलेगी, ठीक है। आप सभी को पता हो तो पटवार के अंदर और जो अधीनस्थ चयन बोर्ड जितने भी एग्जाम लेती है तो उसमें कट ऑफ कम क्यों जाती है? कट ऑफ कम जाने का कारण ये है कि वहाँ पे डीपली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप उन किताब में देख लेना, आप अगर आपको मिल जाए तो ये स्क्रब का पीस, ठीक है, झाड़ियों के पास पाए जाने वाले छोटे बालों का स्तूप को स्क्रब का पीस कहा जाता है। दोस्तों नोट है, ठीक है, याद रखना। राजस्थान में सभी प्रकार के बालू का स्तूप है वो कहाँ पर पाए जाते हैं? तो वो जोधपुर में पाए जाते हैं, ठीक है। राजस्थान में सर्वाधिक बालू का स्तूप है वो कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये जैसलमेर में पाए जाते हैं सर्वाधिक बालू का स्तूप, ठीक है। सर्वाधिक तेज गति वाला बालू का स्तूप है वो कौन सा है? तो वो है बरखान, ठीक है। कौन सा है? बरखान। सर्वाधिक मरुस्थलीकरण करने वाला स्तूप कौन सा है? तो वो भी बरखान है। सर्वाधिक नुकसान करने वाला बालू का स्तूप कौन सा है? तो वो भी बरखान है, ठीक है। देखो राजस्थान में सभी प्रकार के बालू का स्तूप हैं, तो कहाँ पर है? जोधपुर में। सर्वाधिक बालू का स्तूप कहाँ पे है? तो जैसलमेर में। सबसे तेज गति वाला बालू का स्तूप कौन सा है? तो वो है बरखान। सर्वाधिक मरुस्थलीकरण करने वाला स्तूप कौन सा है? तो वो भी बरखान है। सर्वाधिक नुकसान करने वाला बालू का स्तूप है तो वो कौन सा है? बरखान है। देखो पिंडमाट, ये क्या है? तो देखो प्रतापगढ़ के देवगढ़ के पास पाई जाने वाली उबड़ खाबड़ पहाड़ियों को पिंडमाट कहते हैं। देखो याद रखना, इसे पैसे पैर या पैसे पे या को याद रखना है। पिंडमाट प्रतापगढ़, ठीक है, पिंडमाट प्रतापगढ़ के देवगढ़ के पास पाई जाने वाली उबड़ खाबड़ पहाड़ियों को पिंडमाट कहते हैं, ठीक है, याद रखना। अब दोस्तों इसमें देखो अर्ध शुष्क मरुस्थलीय भाग, ठीक है, अर्ध शुष्क मरुस्थलीय भाग। टाइम क्या हो गया? ठीक है, थोड़ा सा और ले लेते हैं इसमें, अर्ध शुष्क भी ले लेते हैं। अर्ध शुष्क मरुस्थलीय भाग, तो देखो 25 से 50 सेंटीमीटर सम वर्षा वाले क्षेत्र को दोस्तों अर्ध शुष्क मरुस्थल कहा जाता है। तो मैंने अभी आपको बताया भी था शुरू में कि एक तो जीरो से 25 सेंटीमीटर तक और एक 25 से 50 सेंटीमीटर। मरुस्थल को दो भागों में बांटा गया है, एक अर्ध, अर्ध सॉरी शुष्क और एक अर्ध शुष्क। शुष्क अपन ने पढ़ लिया, अब अर्ध शुष्क आता है तो वो जीरो पच्चीस से पचास सेंटीमीटर वाले वर्षा क्षेत्र को अर्ध शुष्क कहते हैं। या शुष्क मरुस्थल व अरावली के मध्य का भौतिक प्रदेश अर्ध शुष्क मरुस्थल कहलाता है, ठीक है। सीधा सा सिंपल है, या तो अपन ऐसे ही बोल सकते हैं कि शुष्क मरुस्थल और अरावली के मध्य का जो क्षेत्र है वो अर्ध शुष्क मरुस्थल कहलाता है। आप कुछ कैसे भी बोल सकते हैं, ठीक है। यानी कि शुष्क मरुस्थल के बाद में अर्ध शुष्क आएगा और अर्ध शुष्क के बाद में अरावली आएगी, ठीक है। कब अपने हिसाब से कैसे बोल सकते हैं। अर्ध शुष्क मरुस्थल को अध्ययन की दृष्टि से चार भागों में बांटा जाता है, ठीक है। तो चार भागों में बांटा गया है, किसको? तो अर्धशुष्क मरुस्थल को। तो एक है गग्गर बेसिन। गग्गर बेसिन का जो विस्तार है वो दोस्तों गंगानगर और हनुमानगढ़ में है, ठीक है। यहाँ चिकनी एवं उपजाऊ मिट्टी होती है, इसे काठी या बग्गी भी कहते हैं। गग्गर बेसिन दोस्तों इसका जो विस्तार है वो गंगानगर और हनुमानगढ़ में है, आप सभी को पता है। यहाँ चिकनी एवं उपजाऊ मिट्टी होती है, इसे काठी या बग्गी भी कहते हैं, याद रखना। उसके बाद में दोस्तों शेखावाटी अंतः प्रभावी नदी जैसे जोहड़, तो पानी के कच्चे कुएं होते हैं उनको क्या कहते हैं? जोहड़। सर, सर क्या होता है दोस्तों? तो मानसून के दौरान शेखावाटी में बनने वाला तालाब क्या कहलाता है? सर। बीड़, बीड़ क्या होता है? तो बीड़ दोस्तों घास के मैदान होते हैं जो झुंझुनू में पाए जाते हैं, ठीक है। बीड़ घास के मैदान। सर, सर अपने वो वाले सर मत समझ लेना, गुरुजी वाला। ये दोस्तों मानसून के दौरान शेखावाटी में बनने वाला तालाब है, उसको कहते हैं सर। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा नागौरी उच्च भूमि। नागौरी उच्च भूमि है ये सर्वाधिक खारे पानी की झीलें नागौर में होती है, ठीक है। नागौर में पाई जाती है दोस्तों सर्वाधिक खारे पानी की झीलें जो नागौरी उच्च भूमि में होती है, ठीक है। कुबड़ पट्टी और बांका पट्टी के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों नागौरी उच्च भूमि को, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों चौथा है इसमें लूणी बेसिन या गोडवाड़ क्षेत्र भी कहते हैं, ठीक है। लूणी बेसिन या गोडवाड़ क्षेत्र भी कहते हैं। ये वाला पार्ट पढ़ रहे हैं अपन, कौन सा वाला? तो दोस्तों ये वाला, ठीक है, ये वाला पार्ट पढ़ रहे हैं अपन। इसमें शुष्क तो अपन ने पढ़ लिया, अब अपन अर्ध शुष्क पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो देखो लूणी बेसिन को क्या कहते हैं? गोडवाड़ क्षेत्र भी कहते हैं। उसके बाद में दोस्तों देखो मरुस्थलीय क्षेत्र के प्रकार, मरुस्थल क्षेत्र, मरु मरुस्थलीय यानी कि मरुस्थलीय क्षेत्र के प्रकार हैं वो कौन कौन से हैं? तो देखो अर्घ, अर्घ को दोस्तों अपन रेतीला मरुस्थल भी कहा जाता है, ठीक है। हम्मादा, हम्मादा दोस्तों चट्टानी मरुस्थल को कहते हैं हम्मादा। रेग, रेग में दोस्तों क्या होता है कि पथरीला प्लस रेतीला दोनों मिक्स होते हैं तो वो होता है रेग। राजस्थान थार का मरुस्थल रेग का एग्जाम्पल है। राजस्थान का जो थार का मरुस्थल है वो रेग का उदाहरण है। आप सभी को पता है कि इसमें पथरीला प्लस रेतीला दोनों हैं, ठीक है। मरुस्थल से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण बिंदु है वो मैं आपको इसमें बता देता हूँ। तो देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि खड़ीन झील या पलाया झील, ठीक है, इनका निर्माण है वो पालीवाल ब्राह्मणों ने करवाया था, जो कि अपन आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो खड़ीन झील या पलाया झील सर्वाधिक है ये दोस्तों कहाँ पर पाई जाती है? तो ये जैसलमेर में पाई जाती है और उत्तरी भाग में आपको देखने को आज भी मिलेगी।
इन खड़ीन झीलों का जो निर्माण है वो दोस्तों किसने करवाया था? तो वो पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा किया गया था। कृषि खड़ीन कृषि कहलाती है ये, ठीक है, यानी कि पालीवाल ब्राह्मणों के द्वारा दोस्तों इस खड़ीन झील का निर्माण करवाया गया था, ठीक है। इसे दोस्तों कृषि खड़ीन भी कहते हैं, ठीक है। और ये दलदली भाग होता है खड़ीन वाला क्षेत्र, ठीक है। रबी की फसल इसमें उत्पादन होती है, जैसे गेहूं, सरसों और चना, ठीक है, इनका उत्पादन है वो होता है। जैसे मैं आपको बताऊं कि दो बालू का स्तूप के मध्य निम्न भूमि तल्ली या ताल कहलाती है। अब अस्थायी झीलें होती हैं जिनको अपन क्या बोलते हैं, पलाया, ठीक है, या खड़ीन। तो दोस्तों आप देखो इधर भी मिट्टी का टीला बना है और इधर भी मिट्टी का टीला बना है, बीच में जो जगह है वहां पे दोस्तों ये अस्थायी झील पाई जाती है जिसको अपन क्या बोलते हैं, पलाया, ठीक है। तल्ली में वर्षा का जल भर जाने से अस्थायी झीलों का निर्माण हुआ, उसे रन या टोड कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जैसे तल्ली के अंदर जो वर्षा का जल है वो भर जाता है, अस्थायी झीलों का निर्माण होता है, ठीक है, अस्थायी झीलों का निर्माण होता है तो दोस्तों उसे रन या टोड कहते हैं। याद रखना कि तल्ली में वर्षा का जल भर जाने से अस्थायी झीलों का जो निर्माण हुआ उसे तल्ली या रन, सॉरी उसे रन या टोड कहते हैं। अब देखो रन या टोड का जो सर्वाधिक विस्तार है वो जैसलमेर में है। दलदली लवणीय अनुपजाऊ मिट्टी को रन या टोड भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखो प्रमुख रन मैं आपको बता देता हूँ कि रन कौन-कौन से हैं, तो देखो और उनके स्थान। तो बाप रन है ये कहाँ पर पड़ता है, ये जोधपुर में पड़ता है, आपने सुना होगा बाप बोल्डर्स, ठीक है। तो बाप रन है ये जोधपुर में। फलोदी रन, फलोदी रन जोधपुर में। ताल छापर ये चूरू के अंदर आता है। परिहारी रन तो ये भी चूरू के अंदर आता है। थोब रन ये बाड़मेर में आता है और नेहड़ रन ये जालोर में आता है, ठीक है। ये मैंने आपको यहाँ पे डायग्राम के अंदर सारे के सारे यहाँ पे फिक्स कर रखे हैं कि कौन सा जो रन है वो कहाँ पर पाया जाता है, आप देख लेना दोस्तों इसको इधर। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा भाकरी रन, भाकरी रन जैसलमेर में और पोखरण रन जैसलमेर में, ये दोनों रन है वो जैसलमेर में पाए जाते हैं, पाए सॉरी पाए जाते हैं। और प्रसिद्ध परमाणु परीक्षण है वो इसी के अंदर भाकरी पोखरण, भाकरी रन और पोखरण रन में दोनों में किया गया था। एक में किया गया था दोस्तों 18 मई उन्नीस सौ चौहत्तर को, और उसके बाद में दोस्तों देखो इसमें 13 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को किया गया था, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। ये दो रन है भाकरी और पोखरण रन, इनमें ही दोस्तों जो प्रसिद्ध परमाणु परीक्षण हुए थे वो इन्हीं में ही हुए थे, याद रखना इन दोनों रनों के नाम।
तीसरा है इसमें जलपट्टी। तो दोस्तों जलपट्टी क्या है? तो देखो सेवण घास, ठीक है, सेवन घास या ललीरेण, लीलरेण, ठीक है, सेवन घास या लीलरेण। अब देखो ये जो जलपट्टी है, ये जो पोकरण क्षेत्र है, पोकरण से मोहनगढ़, ये 60 किलोमीटर का जो क्षेत्र है, यानी कि पोकरण से लेके मोहनगढ़ तक जो 60 किलोमीटर का जो क्षेत्र है वो दोस्तों जलपट्टी है। इसे लाठी सीरीज भी कहते हैं, इसे लाठी सीरीज भी कहते हैं। और यह है सरस्वती नदी का अवशेष है ये जलपट्टी, ठीक है। और ये जलपट्टी के ऊपर दोस्तों आपको देखो यहाँ पे दिख रहा होगा चांदन गांव। चांदन गांव को, को क्या कहते हैं? तो दोस्तों चांदन नलकूप, जिसका थार, जिसको थार का गढ़ा भी कहते हैं, चांदन नलकूप को, ठीक है। और यहाँ पे ही सेवण घास पाई जाती है, जिसको अपन लील रेण भी बोलते हैं, और गोडाउन पक्षी की शरण स्थली भी कहलाता है ये, ठीक है, याद रखना ये जलपट्टी। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा है आकल वुड फॉसिल पार्क। तो आकल वुड फॉसिल पार्क है, ये कहाँ पर पड़ता है? तो दोस्तों ये जैसलमेर में पड़ता है, राष्ट्रीय मरु उद्यान में, ठीक है। तो देखो आकल है ये गांव का नाम है, वुड है वो लकड़ी है, फॉसिल का मतलब होता है जीवाश्म और पार्क का मतलब होता है पार्क, यानी कि राष्ट्रीय मरु उद्यान ये दोस्तों फैला हुआ है तीन हजार एक सौ बासठ वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। आकल गांव, वुड लकड़ी, फॉसिल जीवाश्म और पार्क, ठीक है। ये कौन से समय के इसमें जो ये है प्राचीनतम जीवाश्म, ये दोस्तों जुरासिक काल के हैं, ठीक है, जुरासिक काल के हैं। विशेषता क्या है इनकी? विशेषता है लकड़ी के प्राचीनतम जीवाश्म इसमें पाए जाते हैं। इनकी आयु है वो 18 करोड़ वर्ष पूर्व मानी जाती है और ये संस्था है ये 25 है, ठीक है, कितनी है? 25 संस्था है आकलवुड फॉसिल पार्क की, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टर्सरी काल के अवशेष। तो टर्सरी काल के जो अवशेष हैं, लकड़ी के अंदर देखा जाए तो कोयला है और जीव जंतु में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, ये दोस्तों इसमें जीव जंतु में आते हैं, ठीक है। ये टर्सरी काल के अवशेष माने जाते हैं। बाब बोल्डर्स क्ले, तो बाब बोल्डर्स मैंने आपको बताया था जोधपुर में है। और क्या हिमानी द्वारा निक्षेपित पदार्थ, ठीक है, कहाँ है? जोधपुर में बाब बोल्डर्स। क्या है? तो दोस्तों ये क्या है बाब बोल्डर्स क्ले? तो ये हिमानी द्वारा निक्षेपित पदार्थ है। और समय सरमो है, समय दोस्तों इसमें परमोकार्बोनिफेरस काल इसमें माना जाता है। धरियन, धरियन दोस्तों इसमें क्या होता है? तो धरियन गतिशील बालू का स्तूप होता है, जिसको अपन धरियन बोलते हैं। नखलिस्तान, नखलिस्तान दोस्तों देखो शुष्क या मरुस्थलीय क्षेत्र में जल बेसिन के पास विकसित होने वाली हरियाली को नखलिस्तान कहा जाता है, ठीक है।
नखलिस्तान किसे कहते हैं? कि मरु शुष्क या मरुस्थलीय क्षेत्र में जल बेसिन के पास विकसित होने वाली हरियाली को नखलिस्तान कहा जाता है। राजस्थान में यह जैसलमेर व बाड़मेर में देखने को मिलती है। ठीक है, पीवना, पीवना सांप के बारे में आप सभी को पता है कि पीवना, पीवना के बारे में देखो, पश्चिमी राजस्थान में पाई जाने वाली सांप की प्रजाति है जो पीले रंग का होता है, जिसको अपन पीवना सांप भी बोलते हैं। यह सामान्यतः जैसलमेर क्षेत्र में अधिक पाया जाता है। धोरे, धोरे दोस्तों आप सभी को पता है कि लहरदार बालों का स्तूप धोरे कहलाते हैं। कुबड़पट्टी, बांकापट्टी तो मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि नागौर जिले में अजमेर जिले की, अजमेर जिले की सीमा के सहारे सहारे फैली फ्लोराइड जल से युक्त भूगर्भित जल पट्टी को कुबड़ या बांका पट्टी कहते हैं। यहाँ 10 बजे से यानी कि 10 पीएम से अधिक यानी कि जल में फ्लोराइड पाया जाता है। ठीक है, इसमें दोस्तों जल में जो फ्लोराइड की मात्रा है वो दोस्तों 10 पीएम से अधिक मानी जाती है। ठीक है, नाचना गांव जैसलमेर में दो कारण प्रसिद्ध है। किस कारण से? एक है मरुस्थल के प्रसार के लिए प्रसिद्ध है और दूसरा है यहाँ की ऊँट की नस्ल के कारण, क्योंकि यहाँ की जो ऊँट की नस्ल है वो सर्वश्रेष्ठ नस्ल है ऊँट की। नाचना गांव जैसलमेर में पड़ता है। दो कारण से प्रसिद्ध है, मरुस्थल के प्रसार के लिए और ऊँट की नस्ल के लिए। देखो मरुस्थल का मार्च मरुस्थल के विस्तार को ही कहते हैं। ठीक है, मरुस्थल का मार्च मतलब मरुस्थल का आगे बढ़ना, तो मरुस्थल का विस्तार को ही कहते हैं मरुस्थल का मार्च। मरुस्थल का विस्तार वायु के माध्यम से पश्चिम से पूर्व की तरफ हो रहा है। अब जो मरुस्थल का विस्तार हो रहा है वो इधर हो रहा है, पश्चिम से पूर्व की तरफ। देखो सर्वाधिक मई जून में होता है विस्तार, क्योंकि उस समय गर्मी है वो बहुत तेज पड़ती है और आंधी भी चलती है। यह विस्तार अरावली में पाए जाने वाली वायु घाटियों से हो रहा है। यह विस्तार अरावली में पाए जाने वाली वायु घाटियों से हो रहा है। सबसे बड़ा मरुस्थलीय जिला कौन सा है? जैसलमेर। कुल क्षेत्रफल कितना है? अड़तीस हजार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर स्क्वायर इसका क्षेत्रफल है। सबसे छोटा मरुस्थलीयकरण जिला है वो है झुंझुनू, 5928 वर्ग किलोमीटर में इनमें फैला हुआ है झुंझुनू में। सबसे छोटा मरुस्थलीय जिला झुंझुनू और सबसे बड़ा जैसलमेर। ठीक है, छप्पन की पहाड़ियां हैं वो कहाँ पर पाई जाती है? तो दोस्तों छप्पन की पहाड़ियां जालौर प्लस सिवाना क्षेत्र यानी कि बाड़मेर, यानी कि जालौर प्लस बाड़मेर में पाई जाती है छप्पन की पहाड़ियाँ। और ये पहाड़ियों की जो संख्या है वो कितनी है? तो छप्पन है। बाड़मेर में इसे नाकोड़ा पर्वत भी कहते हैं। बाड़मेर में इसे क्या कहते हैं? नाकोड़ा पर्वत भी। सिवाना जो दुर्ग है वो हल्देश्वर पहाड़ी पर स्थित है। सिवाना जो दुर्ग है बाड़मेर के अंदर, ये दुर्ग दोस्तों हल्देश्वर की पहाड़ी पर स्थित है, जो दोस्तों छप्पन की पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। और पीपलूद, पीपलूद का आपने नाम सुना होगा, जिस, जिसे दोस्तों राजस्थान का लघु माउंट आबू भी कहते हैं। पीपलूद बाड़मेर में पड़ता है और इसे राजस्थान का लघु माउंट आबू भी कहते हैं।